सर्दार पटेल स्पोट एंकलेव के भुमी पुजन और नरेंद्र मोदी स्टेडियम मोटेरा के उद्घाटन प्रसंग पर आज हम सब के बहुत आग्रह पून निवेदान को सन्मान करते हुए उपस्तित महामहिम राष्टपती स्रिमान डामनात कोविजी भारत की प्रथम महिला स्रिमती सविता कोविजी गुजरात राज्य के आजानिय राजपाल महुदय आचारिय देवर्वत जी भारत सरकार के खेलकुद मंत्री मेरे साथी स्रिमान किरन डिज्जु जी गुजरात सरकार के उरजावान उपमुख्य मंत्री स्रिमान नितिन भाई पटेल जी संसत सदस्य और जिनों ने पूरे स्टेडियम की कंस्ट्रक्शन में बहुत योगदान दिया है ऐसे भाई परिमल नत्वानी जी गुजरात सरकार के मुख्य सचीव स्रिय अनिल मुकिम जी एस्ट्रक्शन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्स बिसी सी आई के सचीव स्रिमान जय जी स्रिधन्नुराज नत्वानी जी और आज देज भर से आयोए राज्य के सभी खेल कुछ जगत के नामांकित व्यक्तिगन और उपस्तित भाहियों और बेहनों आप सभी को मैं प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूं मित्रो आज भारत के खेल जगत के इत्यास का स्वनेम दिन है आज के दिन भारत के राष्ट्रपती महोदय के करकमलों से भारत के लोपुरुष भारत रत्न और गुजरात के सुपुत्र सर्दार वलबबाई पटेल के नाम के साथ जोड़कर एक बड़े स्पॉर्ट एंकलेव का भूमिक उजन करने की सुरुआत आज राष्ट्रपती महोदय के हाद से हुगी इस स्पॉर्ट्स कॉंप्लेक्स जो बनेगा जिसका विशाल स्टेडियम भी एक हिस्सा होगा स्पॉर्ट्स कॉंप्लेक्स में विश्वस्तरिये सभी खेलों की व्यवस्ता यहां पर होगी और देश और दुनिया के सभी खेलों के सभी खिलाडियों को ट्रेनिंग की भी व्यवस्ता पर यहां पर होगी उनके कोचीज को रहने के भी व्यास्ता होगी और एक साथ तीन हजार बच्चे यहाँ पर अलग-अलग खेलों का ट्रेनिंग ले सके इस प्रकार की व्यास्ता का आज निर्मान और उसकी सुरुवात इसका भूमी पुजन महामहिम राष्टपती महोदय के हाथ से हो रहा है इसका मुझे बहुत बहुत आनन और घवरव दोनों है क्योंकि मैं यहाँ से संसद भी हूँ राष्टमती महोदय आज आप मेरी कॉंसिटेंसी में पदा रहे हैं इसलिए संसदे नाते भी मैं आपका विशेश स्वागत करना चाहता हूँ मित्रो कोई जी जिस दिन भारत के राष्टपती बने इस दिन भारत के करोडो सामान्य जनों के मन में एक स्रद्दा जागरूत हो गई कि हमारा लोक तंत्रा नीचे तक परकोलेट हो चुका है एक सामान्य घर से जन्मा हुआ संगर्स करा हुआ व्यक्ति एक देहात के अंदर पला बढ़ा व्यक्ति अपनी सिक्सा के दम पर, अपने कर्टूतों के दम पर, अपनी निष्टा के दम पर और अपनी मेहनत के दमपर भारत के सर्वोत्चस्तान पर बिराजमान हो सकता है, यही हमारे लोकतंद्र का गवराउ। जब मैं पार्टी में था, कुविट जी भी पार्टी का काम करते थे, हमने साथ में बहुत काम किया हैं। इतनी सरलता इतनी लगन इतनी मेहनत सायथ ही किसी व्यक्ति में एक साथ मिलती है और अपने आपको आगे न करते हुए चुप चाप अपने दिया हुआ काम करना और गवरव के साथ करना और काम को भी गवरव दिया एक किसी दक्स व्यक्ति में ही इतने सारे घून समाहित होते राष्ट्रपती बनने के बाद राष्ट्रपती भवन को उन्होंने आम जन के लिए खुला कर दिया और राष्ट्रपती भवन के अंदर कई ऐसी एक्टिविटियां की, कई ऐसी गतिविद्यां की जिसके मात्यम से राष्ट्रपती भवन लोगों को आज अपना लगने लगा है और मैं मानता हूँ इससे हमारे लोकतंत्र का गवरव बढ़ा है और राष्ट्रपती मोहदय आज आप इहां पर उपस्तित हुए है इसलिए मैं फिर से एक बार बड़े मन से दिल की गहराईयों से आपको धन्यवाद करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूँ मित्रो ये टोटल स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स जो बनेगा सरदार पतेल स्पोर्ट्स अंकुल वो 233 एकर भूमी में बनेगा ये देश का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स बनेगा इसके साथ न सरदार पतेल स्पोर्ट्स अंकलेव नरेंद्र मोदी स्टेडियम और नानपुरा में बननेवारा स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स ये तीनों मिलाकर किसी भी आंतराष्ट्रियस परधा में खेलने वाले सभी खेलों को आंतराष्ट्रियस तरपर खेलने की पूरी वियोस्ता एक ही सहर में एक ही जगे पे हो जाएगी यह मुझे लगता है अमदाबाद के लिए घवरों की बात है मैं आज बताना चाहता हूं अमदाबाद और देश के लोगों को कि तीनों चीजे मिला कर सरदार पटेर स्पोर्ट्स अंकलेव जिसका हिस्सा नरेंद्र मोदी स्टेडियम और नानपुरा में बनने वाला एक स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स ये तीनों लोगों चीजों को अगर मिलाते हैं तो दो सो तेतीस एकड़ भूमी पर कोई भी अंतराष्ट्रिय खेल स्परदा करनी है चाहे कॉमनवेल्ट गेम करने हो चाहे इस्याड करना हो चाहे ओलम्पिक करना हो अमदाबाद छे महिने के अंदर तैयार होकर खड़ा हो जाए इस प्रकार का स्पोर्ट्स इंफ्रस्ट्रक्चर आज यहाँ पर बनने की सुरुआत हुई है और इस sports infrastructure के बनने के साथ ही अम्दाबाद भारत में sports city के नाम से जाना जाएगा जो हमारे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी गुजरात के मुख्य मंत्री थे तब देखा हुआ उनका सपना था मित्रो आज मैं जब यहां पर इस कारेक्टर में बोल रहा हूँ तब मुझे मोदी जी का इस सभी जो सुविधाय खड़ी हो रही है इसके लिए उनकी जो दूर्दा सिता थी उनका जो वीजन था उसका जिक्र अगर में नहीं करूँगा तो मेरी बात अधुरी रहे जाएगी मोदी जी जब गुझरात के मुख्यमंत्री बना चाहिए सब चीज में हम आगे है दो चीजों को नहीं छोड़नी चाहिए स्पोर्ट्स और दूसरा सेना में भरती सेना में भरती का कोटा भी हमारा खाली रह जाता था और स्पोर्ट्स की दुनिया में भी गुझराती कहीं दूर दूर तक दूर्बिन लेकर भी ढूंडो दिखाई नहीं परते थे वहीं से नरेंद्र भाई ने गुजरात में दोनों की चीज़ों की शुरू आती और आज मुझे कहते हुए घर है कि जो हमारा गुजरात का कोटा है सेना की भरती का वो आज खाली नहीं जाता है गुजराती विवा आज सेना में भरती होना सुरूर हो गाए और जहां तक खेल कुद का सवाल है जहां तक स्पोर्ट का सवाल है खेलो गुजरात की सुरुआत करी बड़ी-बड़ी स्पोर्ट सुविधाओं के अंदर उन्होंने अपना योगदान दिया उसको विजुलाइज किया है उसको जमीन पर उतारा उसको मुर् है सारे खेल को सारे स्पोर्ट जगत को नरसींग करने का काम इस विजण के साथ इन्होंने इसकी दूर दर्षी का साथ उसी वक्त प्लानिंग की थी जब अन्होंने हम सब के सामने का था छोटा मत सोचिए बुजरात में जो भी होगा विश्व का सबसे बड़ा होगा और व और जब कैपेसिटी तरास की गई, एक लाग बतीस हजार, एक लाग बतीस हजार दरसक साथ में बैट कर क्रिकेट की मैच का लूपत उठा पाए, इस प्रकार का स्टेडियम स्री नरेंद्र मोधी के नाम से राष्टपती महोधय ने अपने कर्व कमलों से उद्गाटि किया है जो न केवल दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, दुनिया का सबसे बड़ा स्पोर्ट स्टेडियम है, जिसका नाम आज हमने हमारे देश के प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी जी के नाम से रखा है, यह जो सुभिधाय जो होने जा रही है, इसके पहले मैं थोड़ा क्रिकेट स्ट्रेडियम के बारे में भी आपको बताना चाहता हूं मित्रों, 32 ओलम्पिक साइज के फुट्बॉल जेतना ये मैदान है, 2,48,714 वर्ग मिटर का इसका ख्षेत्रफल, 1,14,126 घन मिटर कॉंक्रीट, और 13,306 मेटरिट टन लोहा इसके सुरुद्रणी करिंग के लिए उपयोग में किया गया है, मित्रों, इसको सभी दुरुष्टी से संपूर्ण स्टेडियम बनाने का GCA की टीम ने प्रयास किया है, और मैं आज उनको कहना भी चाता हूँ कि आपका प्रयास सफल प्रयास है, विश्व में किसी भी क्रिकेट स्टेडियम में, एक साथ ग्यारा पीच नहीं है, एक साथ चार ड्रोइंग रूम नहीं है, एक साथ चारो ड्रोइंग रूम के सटूए, एक साथ पूरी अत्यादूनिक सब स्वयल जल निकासी प्रणाली भी बनाई है, बारिस आती है, तो कितनी भी बारिस हो, आदे घंटे में मैच डिश्टब करें बगर, आगे का खेल बारी की सुरूटते ही हम सुरू कर सकते हैं, इस प्रकार का करा है, जिसके कारण खिलाडी की परचाई पीच पर नहीं पड़ेगी, खिलाडी की परचाई ग्राउंड पर नहीं पड़ेगी, और क्रिकेट के खिलाडी अपना क्रिकेट बहुत अच्छे तरीके से खेल पाएंगे, और जिसमें 40 से 50 प्रतिसत बिजली की बचत भी होने वाली है मित्रोजीस प्रकार का हाई-टेक मीडिया रूम बनाया है मुझे कहने में कोई जिजक नहीं है ये दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे हाई-टेक मीडिया रूम है जो यहां खेलने वाले हर खेल को दुनिया तक पहुचाने का काम करेगा खेल चाहे नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खिला चाहे खेल चाहे सरदार पटेल स्पोर्ट एंकलेव के अंदर खिला चाहे वो खेल को प्रसारित करने की व्यवस्ता ये नरेंद्रमोदी क्रिकेश स्टेडियम के मिडिया रूम में है और हाई टेक मिडिया बॉक्स जो बनाए हैं वो भी अपने आप में एक बहुत अधुनिक प्रकार के बॉक्सों का सुजन बहनत करकर प्लानिंग करकर जिसे के माध्यम से किया गया है यहाँ पर आवाजाही के लिए BRTS से भी जूडने वाला है मेट्रो भी यहाँ तक पहुँचने वाली है और जब रिवर फ्रंट का एक्स्टेंशन समाप्थ हो जाएगा एक सुन्दर मानर्मदा और साबरमती के नीर हमेशा यहाँ सान्ती और सितलता प्रदान करते रहेंग कि इस प्रकार का एक कुद्रती नजरा यहाँ पर बनने का काम समाप्थ हो जाएगा और मित्रो मैं इसके साथ में यह भी कहना चाहता हूं कि स्पोर्ट कॉंप्लेक्स के अंदर ही नरेंद्र मोर्दी स्टेडियम के अंदर ही अलग-अलग प्रकार के कई खेल को खेलने की व विवस्ता किये और इसके कोचीस को रहने की विवस्ता भी सर्दार पटेर स्पोर्ट अंक्लेव के अलावे करी और इसके साथ एमदाबाद सेर गांधी नगर जिला और अमदाबाद ग्रामिंड जिला के 600 स्कुलों को हम इसके साथ जोडने वाले हैं जिनके पास अपने प् वो हार को हजम नहीं करने पाए गया जितने का जजवा कैसे खड़ा होगा जितने का जनून कैसे खड़ा होगा और इस संसकार जो बच्चे में रह जाते हैं वो उसको एक अच्छा मनुष्य बनते हुए रोकते हैं हम साड़े 600 स्कुलों को 600 से ज्यादा स्कुलों को लगबग सब्ता में एक दिन बच्चा यहां आएगा पूरा दिन खिलेगा खाना भी यहां खाएगा और साम को सुरक्सित अपने घर पर पहुंचे एक कंप्लीट तीन जिलो की स्पॉर्ट की सुविदा यहां पर खड़ी हो इस प्रकार के विजन के साथ मोधी जी ने इसका स्कैच बनाया था मुझे आनंद है कि इनके बाद मैं अध्यक्स बना इनके बाद यह जिसी एक की टीम यहां पर बैठी है जय और धन्राग बैठे हैं इन सब ने इखटा बैठ होकर आज मोधी जी के विचार को जमीन पर उतारने का काम किया है और नरेंद्र मोधी स्टेडियम दे पिंक बॉल का मैच पहली बार इस टेडियम पर खिला जाएगा और मुझे कहते हुए बड़ा आनंद है मैच के रैकप्री स्रिनाथ है नित्रों स्रिनाथ के लिए यह जो हमारा स्टेडियम यह भूमी है बहुत यादगार है कि इनों ने यहां पर ही आफरीका के सामने मैच खलते हुए छ विकेट जटकाये थे और भारत को विजह दीलाने का काम किया था इसी ग्राउंड पर दस साल के बाद कपिल्दी ने रिचर्ड हेडली का चार सो इकतीस विकेट लेने का वर्ल्ड रेकोर्ड को तोड़ कर भारत को वर्ल्ड रेकोर्ड की तालिगा में डालने का काम कपिल देव ने इसी भूमी पर किया था अठारा हजार रन पूरा करने का काम किया था इसी भूमी पर सचिल तेंडूल करने अपनी केरियर के 20 साल भी पूरे किये थे मित्रो चेतेश और पुजारा भी यहाँ पर डबल सेंचूरी लगा रहे हैं आज भी खेल रहे हैं मैं तो आशा करता हूँ कि आज उसको वो रिपीट करें और भारत को विजय दिलाएं मित्रो मैंने आप सभी को नरेंद्र मोदी स्टेडियम की बात करी मगर नरेंद्र मोदी स्टेडियम स्वयम जिसका एक अंग है ऐसा सरदार भलबबाई पटेल स्पॉर्ट एंकलेव का भी आज महा महिम ने भूमी पूजन किया है मित्रो सरदार पटेल स्पॉर्ट एंकलेव एक बहुत महतोकांग सी प्रोजेक्ट है आज हमारे देश को जरूर रहत है कि आंतराष्ट्य स्परदाओं के अंदर हमारे बच्चे दिखाई पड़े जब आंतराष्ट्य खेल स्परदाओं की तालिका बने हमारे बच्चों के नाम पर कई सारे मैडल्स हो मगर वो ऐसे ही नहीं होता है उनको खेलने के लिए इंटराष्ट्रक्चर बनाने पड़ेगा इंटरनेशनल स्तरकी कोचिंग की वियोस्ता करने पड़ेगी इंटरनेशनल कोच उपलब्द करनाने पड़ेगे और यही अगर सब एक जगे पे हो जाता है तो सोने में का होता है नरेंद्र मोदी जी ने हमारे अमदाबाद को मेरी कॉंसिटेंसी को एक बहुत बड़ी घिप्ट दी है सरदार वलब बाई पटेल स्पॉर्ट एंक्लेव को बनाकर मित्रो मोदी जी की सरदार पटेल के लिए जो स्रद्दा है वो अखाद ही सरदार पटेल का जो योगदान देश को आजादी के बाद एक करने में रहा सायद सरदार नहोते तो हम विकर जाते ही कहीं नहीं होते सरदार का ये द्रड निश्य सभावी था कि जिन्नोंने 600 से ज़्यादा राजों रजवारों को रियासतों को एक करने का काम किया मगर उनके साथ इतियास में बहुत अन्याई किया गा जब-जब कॉंग्रेस का सासन रहा सरदार पटेल को भुलाने का प्रयास कर दिया उस्ति नरेंद्र मोदी जी ने असी व्यवस्ता की कोई कितनी वेश बरसों सासन करे सरदार को कभी भुला न चापाए युगो युगो तक सरदार का नाम अमर हो जा उन्होंने केवडिया में दुनिया का सबसे बड़ा स्टेच्यू गुजरात के सुपुत्र और देश के लोग पुरु सरदार पटेल के नाम पर बना कर आज ताज महिल से ज्यादा लोग सरदार पटेल के वो स्टेच्यू को देखने आते हैं यह जवाब है उन लोगों को जो अपने परिवार के साथ सिंके हैं और आज मोदी जी के ही गाइडन से मोदी जी की ही प्रेना से यहां सरदार पटेल स्पॉर्ट्स एंकलेव बना है जो आने वाले कई सालों तक देश भर के बच्चों को दुनिया के खेल्स परदाओं में आगे आने के लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफर्म देने का काम करेगा मित्रोय स्पॉर्ट्स कॉंप्लेक्स जिसका एक हिस्चा नरेंद्र मोदी स्टेडियम में चानपुरा का स्पॉर्ट स्टेडियम भी रहेगा और गांधीनगर का क्रिक्ट vessel भी रहेगा इससब विलाकर कोई खेल ऐसा नहीं होगा जो ऐलम्पीक के अंदर खेला जाता होगा और इसको खेलने की सुवीदा नहीं हो उलंबीक के अंदर खेलने जाने वाले सारे खेल एकी जगे पे खेलने की व्योस्ता आग नरेंद्र मोदी जी की प्रेणा से राष्ट्रपती महोदय के करकमलों से इसका भूमी पुजन होने जा रहा है और मित्रो इसके साथ 3,000 खिलाडियों को रहने की अलग से व्योस्ता है 3,000 बच्चे यहां रहकर अपने आपको अपने कोच के मार्गदसन में अपने आपको आगे बढ़ा सकते हैं 500 से जादा अंतराश्टियस तरके कोचीज की रहने की व्योस्ता है देर सारे बच्चे यहाँ पर बेठें, मैं इनको कहना चाहता हूँ कि आपको जो स्ट्रगल करनी पड़ी है, वो स्ट्रगल अगली पिडी को न करनी पड़े, इसलिए पूरी सुविधा देश के प्रदानमंत्री जी आज बना रहे हैं। कि मोदी जी ने हेरी टेस्टी स्टी तो बनाया था ंदाबाद को, आज अदाबाद भारत का स्पोर्ट सीटी भी बनने के लिए तयार खड़ा है, और अमदाबाद भारत का स्पोर्ट सीटी मना जाएगा, खेल के कई कूंब यह भुमी जो अभी दिखाई पड़ रही है, लाग वर्गफिट सिर्फ दाहिनी और है स्टेडियम को छोड़ कर तिराने लाग 93 लाग वर्गफिट का स्पॉर्ट अंखुल होगा लगबग छियाली सो करोड रुपय की लागत आएगी बती सो करोड रुपय का सरकारी निवेस होगा चोड़ा सो करोड रुपया पॉब्लिक पार्टनर पॉब्लिक पीपी मॉडल पर इसको ले जाएंगे और भारत गुजरा सरकार ने नितिन जी यहां बैठे मैं उनका और गुजेवे का दिनिवाद करना चाहता हूं कि बहुत बड़ी भूमी भी यहां पर देने का काम गुज एक अधिक दर्सक खेल के लिए 12,000 लोगों की सुवी दावला इंडोर स्टेडियम बनेगा, एक और इंडोर स्टेडियम बनेगा जिसके अंदर 15,000 लोग बैठ पाएंगे और 15,000 लोगों की होकी स्टेडियम भी बनेगा जैसे आज यहां नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम का नाम करण हुआ है महामहिम के नाम से ही होकी के जादुगर ध्यानचनगी के नाम से वो होकी स्टेडियम का भी भूमी पूजन आज ही महामहिम के हाथों से पुरा हुआ है ये सारे तीनो सुवीदाय होकर कुल मिलाकर 20 स्टेडियम बनेगे स्पॉर्ट के बढ़ावा देने के लिए स्पोट की सुविधा को आगे बढ़ाने के लिए और दूर दर्सिता के साथ खिलाडियों को खेलने की व्यवस्ता करने के लिए और जो खिलाडियों ने देश को अंतराष्टियस तर पर नाम ना दिलाई है वो सभी के नाम पर ये हर एक स्टेडियम का नाम करन किया जाएगा जिससे की खेल को बढ़ावा देने वालों को भी प्रेणा मिलेगी, खेल के कोचिस को भी पिलना मिलेगी और खेलने वालों को भी प्रेणा मुलेगी, एक तरब से यह बहुत complete स्पोर्ट संकुल बनने जा रहा है, यहाँ पर लगबग लगबग 3,000 एपाटमेंट्स बनेंगे, जिसमें 12,500 बच्चे रह पाएंगे, 3,000 एपाटमेंट्स और 12,500 बच्चे एक साथ यहाँ पर कोचिंग कर पाएं, इस प्रकार की वियोसता की है, धाई सो कोच बहर बनेंगे लगबग 12,000 कार और 35,000 टू विलर्स के पार्किंग की वियस्ता भी यहाँ पर होनी है और मेट्रो भी आगे बढ़ेगी तब यहाँ तक पहुंच जाएगी एक प्रकार से एक सहर के अंदर सहर को जोडने का स्पोर्ट कॉंप्लेक्स के जोडने का सदारपटेव स्पोर्ट एंक्लेव से जोडने का एक बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर भी आगे बनने जा रहा है नारणपुरा के अंदर लगबग लगबग 17 एकर से बड़ी जमीन के अंदर 77,004 मीटर के एरिया में 458 करोड के रुप्य की लागत से एक दूसरा स्पोर्ट कॉंप्लेक्स भी बनने जा रहा है जिसका भी नाम करण होना बाकी है मेरे लिए आनंद की बाद है रिचु जी या बेठे है अभी बजेट के बाद इन्होंने इसको एपरू किया है और मेरे लिए आनंद की बाद है गांदीनगर स्टेडियम भी मेरी कॉंसिट्येंसी में है नरेंद्र मोदी स्टेडियम भी मेरी कॉंसिट्येंसी में है सरदार आनन्द है, Athletic Stadium Building वहाँ पर एक बनने वाला है, जिसके अंदर अलग-अलग प्रकार के 33 किलो को खिला जाएगा, Multisport Stadium भी वहाँ पर बनने वाला है, Tennis Stadium बहुत बड़ा, International Standard का बनने वाला है, Aquatic Stadium Building भी वहाँ पर एक बनने वाला है, Swing Pool की भी सारी विवास्ता है वहाँ पर बनने वाली है, और Pool मिला कर वहाँ पर भी 6000 वाहनों के पार्किंग की विवास्ता भी करी है, यह सारी सुविधाओं को विजूलाइज करकर संकलिट किया गया है, जिससे रिपीटेशन भी न हो, आंतराष्टिय स्तरकी भी बने, और जब कोई आंतराष्टिय स्पर्धा के लिए अमडाबा, सहर को और भारत को बिडिंग करना है, तब वो 50 किलोमीटर के दाएरे में, इस सारी सुविधाओं पचास किलोमीटर के दाएरे में भी होगी, इसकी ट्रांस्पोर्टिशन की भी वियरस्ता होगी, एक संपूर न दूर द्रश्टिका के साथ, अमडाबाद के अंदर इतने बड़े स्पोर्ट सुविधाओं का आज भूमी पुजन, लोकारपन सब हो आज इतना ज़रूर कहना चाहता हूं मैं मुधि जी के साथ 2003 से काम कर रहा हूं, वैसे तो 218 से काम कर रहा हूं, वगर मुदि जी मुख्यमंत्री बने और मैं उनकी मंट्री मंदल का सदसे था वो वहाँ पर प्रदान मंत्री बने मैं पार्टी का राष्ट्ट्य इध्यक्स बना आज दूसरी बार वो प्रदान मंत्री मरें मैं उनकी मंत्री मंदल में उनका साथी एनाते काम करता हूं मित्रों उन्होंने हमेशा कहा है कि जब तक खेल में युवा आगे नहीं बढ़ सकता है देश के लिए युवा कूछ नहीं कर सकता है और इसलिए इन्होंने खेलो इंडिया की शुरुवात की, फिट इंडिया मुवमेंट को हाथ में लिया, और खेलेव इंडिया की सुरुवात को, बहुत जारा ठारा में जो हुई, इतनी अच्छी सफलता मिली है, जिसके कारण अब आप क्यों ही भी इस परदा हो, कॉमन वेल्ट की हो, हिस्यार की हो, अलम्पिक की हो, कालिका के अंदर भारतियों के नाम दिखाई पड़े, एक पारदर्सी चैन की प्रक्रिया बनाए, इनके कोचिंग की व्यवस्ता करे, इनको उचीत कैलेरी में, उचीत मात्रा में आहर मिल पाए, इसके लिए दुनिया बर के एक्सपर्ट को बारत सरका ने रखा, और एक बजेट के अंदर मस मोटी बढ़ोतरी करकर, स्पोर्ट की सुईदाओं को बढ़ाने का काम करा, और तैसिल तक स्पोर्ट को नीचे तक तैलसी तक परकोलिट करने के लिए, उन्होंने बहुत पेन लेके आगे बढ़े हैं, और मैंने इस बात को बहुत नजदीक से देखा है, और देश में स्पोर्ट उन्यवर्सिटी भी मनिपुर में उन्होंने बनाई, नौर्थी स्पोर्ट में सबसे आगे होता है, वहाँ पर बनाई, और आज एमदाबाद में पूरी स्पोर्ट की सुविदाये बनने जा रही है, मैं मानता हूं मित्रो कि ये दिन अब दूर नहीं है, कि आने वाले दिनों में एस्याड हो या उलम्पिक हो, हमें हमारे लोगों के, हमारे खिलाडियों के नाम, हर तालिका के अंदर सिल्वर, गोल्ड लेते हुए नजर आये, वो दिन भारत के लिए बहुत नदिक है, आने वाले आट-दस साल में ही इस विदाओं से खड़े हुए खिलाडी, दुनिया के अंदर अपना जज़बा दिखाते हुए भारत मता को सन्मान दिलाने का काम करेगा, मित्रो, मैं आज यहां से देश भर के युवाव कोई अपिल करने भी आया हूँ, कि मोदी जी, जब से प्रदान मंत्री बने तब से, उन्होंने देश का सन्मान दुनिया में बढ़ा है, और अब उन्होंने आत्म निर्वर भारत का नारा दिया है, आत्म निर्वर भारत का नारा का मतलब सिर्फ अर्थतंत्र के अंदर आत्म निर्वरता नहीं है, हर चेत्र के अंदर आत्म निर्भरता होनी चाहिए और खेलों के अंदर भी आत्म निर्भरता होनी चाहिए और खेलों पर भी खेलों की दुनिया में भी भारत का नाम दुनिया में सर्वोच जगे पर रखने का लक्स रेकर हमारे युआ होने परिश्रम करना चाहिए जहां तक infrastructure का सवाल है जहां तक कोचिंग का सवाल है जहां तक वायू मंडल बनाने का सवाल है मैं आपको मोद जी की और से गैरंटी देता हूँ नरेंद्र मोदी सरकार एक इंच भी आपकी महनत से पीछे नहीं अटे की चाहे इंफरेस्ट्रक्चर देनी की बात हो चाहे वाय का नाम रोशन कड़े और आज जो सुविदाय हो रही है मुझे बहुत आनंद है कि एक शुरुवात है अंत नहीं है और हम सब का सवभाग्य है कि शुरुवात करने के लिए हमारे महामहिम राष्टपती स्वयम पदा रहे हैं उनके प्रेहना से उनके करकमलों से आज जो यहा मनिबर भारत का सपना खेलों के क्षेत्र में भी हम पूरा करेंगे मित्रों फीर से एक बार एमडाबाद के सभी लोगों को और देश बर के खिलाडियों और खेल प्रम्यों को सरदार पटेर स्वार्ट एंकले और नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो विश्व का सबसे बड़ स्टेडियम है इसके लिए मैं रदय पूर्वक की सब को सूपकामनाय भी देता हूं और खिलाडियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं और जो साड़े 600 स्कुलों के बच्चे यहां खेलने आने वाले हैं उनके माबाप उनके अभीभावकों को भी मैं अपिल करना चाहत हूं कि बच्चे को मैदान में खेलने दिजेगा मिट्टी के अंदर छोड़िएगा तभी जाकर वो सफल नागरिक बन पाएगे हार को पचाने की आदत पड़ेगी जीतने का जजबा आएगा जीत की आदत पड़ेगी तो जो काम करेगा उसमें वो आपका नाम रोशन सबी अभी भावक खेलों के लिए अपने बच्चे को इस पॉर्ट्स कॉंप्लेक्स और नरंद मोदी स्टेडियम के भीजने का संकल्ब करें यही अभ्यद्ना के साथ मैं फिर से एक बार महामाहिम को मेरी और से धन्यवाद करते हुए मेरी बात को समाप करता हूं भारत मता गीजेए